Hello everyone, मेरा नामे प्रकाश कुमार्तिवारी and I welcome you all to this English Vocabulary Series ये इस सीरीज का पंद्रवाँ वीडियो है तो पुराने वीडियो अगर आपने नहीं देखा तो चैनल पे अप्लोडेड है पकाईदा एक playlist बना हुआ है आप जाकर उन वीडियो को भी देख सकते हैं बीच मेरे exam चलते हो तीन दिन का gap आ चुका है तो मैं वापस इसको चालू करता हूँ और वीडियो चालू करूँ उससे पहले फिर से एक बार revision की महात्ता गा देता हूँ तो आप please revise करते रहें क्योंकि revise करने से ही वो कयाब अच्छा होगा और उस पर हम command कर सकते हैं otherwise किसी भी तरीके से यह आपको फाइदा नहीं करेगा चले बीना किसी तरीके वीडियो को में आगे बढ़ते हैं तो आज का हमारा पहला वड़ है पाउपर ठीके अब पाउपर या फिर इसको जो पढ़ना आप पढ़ सकते हैं इसका मतलब होता है one who has no money जिसको हिंदी में कहेंगे कंगाल ठीके तो पाउपर मतलब कंगाल अब इसको कैसे रिलेट करें तो इसको रिलेट करना काफी आसान है पाओ पर पाओ आपको मालूम है पैर तो कोई इंसान अगर अपने पाओ पर है पाओ पर है यानि या कि उसके पस कुछ पैसा नहीं है ने तो जरूर वह गाड़ी खोड़ा पर चलता तो पाओ पर यानि कंगाल ठीक है I hope आप समझ गया होंगे अब हमनों चलते है अपने अगले वर्ड की तरफ जो कि है परपेच्वल तो परपेच्वल मतलब continuing for a long period of time without interruption यानि लागातार मतलब कोई ऐसा चीज जो लागातार चल रहा है उसमें कोई interruption नहीं आएगा ठीक है तो अगर आप डेली नहीं कर रहे है तो काम चल जाएगा ठीक है आप हाथ पैर के लिए आप कपड़ा नहीं पहन रहे है तब भी काम चल जाएगा ठीक है तो ऐसा होता न कि जैसे हम बोल सकते हैं कि हाथ वाला काम पेट वाला काम ठीक है होता है आप 10 दिन 20 दिन छोड़ देंगे बीच में तो बस याद रखिए कि आदमी पेट वाला काम लागातार करता है ठीक है तो पर पेट वाला काम बाकि आप सर पैर वाला काम कर सकते हैं I hope आप इसको ऐसे relate कर सकते हैं, आप बार-बार revise करेंगे, तो आपको ये बैठ जागा आपके दिमाग में, ठीक है, अब हमने चलते हैं अपने अगले word की तरफ जो की है, pervenue, pervenue मतलब होता है, one who has suddenly gained new wealth, power and prestige, मतलब हिंदी में कहेंगे इसको नहीं नहीं दौलत, मतलब अभी just नहीं नहीं इसको suddenly मिल गया, पहले बेचारा गरीब था, अब ही आचाना की पहुत पैसा मिल गया, तो इसको कहेंगे pervenue, ठीक है, तो इसको कैसे relate करें, तो आप जानते हैं को word revenue, revenue मतलब कमाई, ठीक है, तो ये revenue कहीं हो गया venue, लेकिन आप इसको ऐसे ये पर, पर यानि आप इसको relate की जाएसे हिंदी में, परसो, ये परसो वाला पर है, तो परसो वाला revenue, परसो वाला revenue मतलब बिल्कुल नहीं नहीं dollar, कली परसो आया है, ठीक है, पहले से नहीं था, I hope आप समझ में आ रहे होगा, आप revise करेंगे तो आपको अच्छे से दिमांग बैठ जागा, अब ह अगई नहीं की अपने जगह का है, ठीक है, तो उसको कहेंगे outlandish, तो इसको तो relate काना काफी आसान है, out मतलब बाहर का और land, तो कोई बाहर के land से लगया कोई इंसान, land मतलब जमीन, तो कोई बाहर के जमीन का अगर कोई इंसान लगे, तो कैसा लेगा, obviously strange लेगा, unfamiliar लेगा, फोरन लेगा, विदेशी लेगा, तो outlandish, ठीक है, I hope आप समझ गया होंगे, अब हम फिर से एक बार revise कर लेगा, ताकि दिमाग मचे से बैठ जाए, तो हमने देखा पहला word, जो कि यह पाउपर, तो पाउपर है या नि, आप क्या है, गंगाल है, तो आप obviously गाड़ी पे होत ठीक है, फिर हमने देखा per venue, तो per venue में हम देखा revenue, और ये परसो का revenue, परसो का revenue मतलब नहीं नहीं dollar, ठीक है, फिर हमने आगे word देखा outlandish, outlandish मतलब out, यानि बाहर के land वाला इंसान, कैसा दिखेगा, विदेशी, unfamiliar, ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा, अब हमनों चलत करने आ गया, ठीक है, तो इसको कहेंगे, मर सेनरी, तो अब इसको कैसे relate करें, इसके मतलब से, तो इसको तोड़ जीजे, ये मर, इसको लिए कि मार पीट करने वाला, मार, ठीक है, मार, और ये सेनरी, मतलब सेना, ठीक है, तो मार करने वाला सेना, ठीक है, मार करने वाल सेना तो आप generally आपका बहुत सरा दोस्त है लेकिन आपने obviously एक सेना बना के रखा है सिर्फ मार करने वाला तो आप उनको क्या देते होंगे पैसे दे के रखते होंगे वो आपको क्या है किराय के सैनिक है ठीक है तो जब भी आपको कहीं कुछ लफड़ा हो आप मार करने वाला सेना अब बुला लेजिए mercenary यानि किराय का सैनिक ठीक है आप ऐसे relate कर सकते है मार करने वाला सेना mercenary ठीक है अब उन्हों चलते है अपने अगले वड़ की तरफ जो किये लीमी वोरस मतलब eating murder एक ऐसा इंसान जो मिटी खाता हो ठीक है तो मिटी खाने वाला इंसान तो यह हो गया लीमी वोरस अब इसो कैसे याद करें तो आपने सुना होगा कारनी वोरस जो मास खाते हैं हर्वी वोरस जो जो प्लांट्स वगरा खाते हैं तो उनको कहेंगे हर्वी वोरस तो जो लीमी खाते होंगे लीमी उसो क्या कहेंगे लीमी वोरस अब लीमी तो कुछ है नहीं खान लिमी खाता होगा, यानि वो बच्चा होगा, और बच्चा कैसा होता है, वो मिट्टी ही खाता है, ठीक है, लिमी वोरस, लिमी वोरस यानि मिट्टी खाने ला इंसान, आप इसको ऐसे रिलेट कर सकते हैं, आप बार-बार रिवाइस करेंगे तो आपकी दिमाग में अच्छे ठीक है आप मतलब उन दोनों को एक जैसा नहीं है पर उन दोनों को एक ट्रिक से ही आप उसको याद किज़ेगा ठीक है जैसे एक है फ्लुक फ्लुक मतलब एक्सिदिंटल गुड़ फॉर्चुन मतलब की अकास्माइत सफलता मतलब आपको एक्सिदिंटल कोई चीज आपकी साथ अच्छा हो गया तो उसको कहेंगे फ्लुक तो fluke को कैसे याद करें, देखिए, fluke में देखिए, word छुपा होगा, fall, fall, यह देखिए, fall, fall, और यह look, look यानि luck, ठीके, तो आपको कोई fall मिला किस से, luck से, luck यानि किस्मत, l-u-c की, मैंने लिखा है, ठीके, तो यह देखिए, fall, look, मतलब fall आपको मिला luck से, यानि आपको accidental good fortune म फिर उसके बाद हम देखिए, word, flounder, flounder मतलब, to struggle help less, यानि घवरा जाना, ठीके, तो यह जो fall आपको मिला luck से, यही fall, यही fall, अब क्या हो गया, flounder, यानि अब यह fall अंदर चला गया, अंदर चला गया, अब बोलते ना कि पैसा कहा गया, तो पैसा गया, अंदर, खतम, त इसको revise करेंगे, तो आपको दिमागा बढ़ जाएगा, एक बड़ फिर हम उन words को revise कर दें, जो अभी हमने पढ़ा, ठीके, तो हमने पढ़ा, mercenary, mercenary मतलब मार करने वाला सेना, तो वो इसलिए क्या है, किराय के सेनिक, मतलब आपके कुछ दोस्त हैं, जहां आपका लफड़ दो वर्ड, sorry, फिर हम देगा दो वर्ड, fluke और flounder, तो fluke मतलब accidental good fortune, मतलब आपको आपको आका समाग सफलता मिला, तो कैसे, fall, fl, fall, allu, look, यानि लख से आपको कुछ फल मिला, और वो जो फल मिला, वो आपका क्या चला गया, आपका अंदर चला गया, ठीके, तो जैसे सार sure, center of attraction, यानि आकर्शन बिंदू, ठीके, जहाँ पर आपका, आप attracted हूँ, center of attraction, तो इसको कैसे relate करें, इसके मतलब से, ठीके, तो sign or sure, तो sign or को याद ऐसे religious, सुनो, ठीके, अब कोई meeting हो रहा है, ठीके, वहाँ पर बहुत सारी लोग बोल रहे है, अब meeting में को सब boring लग रहा ह भासन ओविसली कोई नहीं सुनना चाहता है, लेकिन कोई सुनेगा sure, sign or मतलब सुनो, तो कोई सुनेगा sure, कब, क्योंकि वो attractive performance होगा, तो वो क्या होगा, उस meeting का center of attraction होगा, वहाँ पर सब सुनेगा sure, sign or sure, ठीके, आप ऐसे याद रखे, कि कोई meeting हो रहा है, वहाँ पर बहु उस meeting का, ठीके, I hope आपको समझ में आ गया होगा, अब हम लोग चलते हैं अपने अगले word की तरफ, जो की है compare, compare या फिर compare, अब यह compare वो compare नहीं है, जो हम लोग comparison करते हैं, ठीके, यह compare, ठीके, तो a person who introduces the performers in a variety show, मतलब की कारेकरम का उद्भू हो सक, कोई अगर show हो रहा है start, त तो वो जो इनसान, जो host, जो performers को introduce करता है, उसको कहेंगे compare, ठीके, compare, तो जो कैसे relate करें, तो देखे, आप यहाँ पर word देखा, competition, तो generally जो भी shows होतार, reality shows को क्या हो, competition, या फिर dance का हो, या फिर singing का, कोई भी competition हो, तो जो यह competition करवाए, कौन करवाता हो, obviously host करवाता है, कि हमार competition करवाए, वो क्या है, compare, I hope आपको ऐसे, आप ऐसे relate कर पाएंगे, और आपको दिमाग में बढ़ जागा, आप revise करेंगे तो, ठीक है, तो हमारा अगला word है, bigode, ठीक है, तो bigode मतलब होता है, person who is intolerant towards those holding different opinion, यानि हिंदी में कहेंगा, कटर इंसान, मतलब एक ऐसा इंसान, आप जो कैसे relate करें, तो bigode को तोड़ी दो word में, एक हो गया big, और दूसरा हो गया oat, लेकिन ये oat को oat मतलब है, इसको हिंदी में पढ़ी oat, ओट आपको मालू मेंगा, ओट क्या होता है, जैसे गाड़ी पार करते हैं, तो आप क्या लगाते है, टायर के पास, ओट लगाते है तो oat यानि hurdle, टीके, oat, मेरे रास्ते का सबसे बड़ा oat कौन है, तो जो आपका दुस्मन होगा, वो आपके रास्ते का सबसे बड़ा oat होगा, टीके, तो big oat मतलब सबसे बड़ा oat, तो वो इंसान कौन होगा, और इसलिए कैसा इंसान होगा, जो कि intolerant होगा, अगर आप उसके खिलाफ कुछ ओपीने रख लें, टीके, जैसे for example, आपको सोने का मन करें, लेकिन वो बुलेग नहीं, मत सुतू, अगर आपको कहीं जाने का मन करें, तो बोलेगा, मत जाओ, तो वो क्या होगा, आपके रास्ते का big oat होगा, ठीके, बड़ा oat होगा, I hope आप समझ गया होगा, अब हम चलते हैं अपने अगले वर्ड की सारब, तो यह देखें, यह जो दोनों वर्ड है, यह दोनों आपस में एंटोनीम से हैं, ठीके, तो इनको देखते हैं कैसे, तो सबसे पहला है बोहेमियन, बोहेमियन है मतलब one who does not follow the usual rules of social life, यानि रूडी मुक्त, मतलब ऐसा है इ या फिर सिंगर बोहेमिया, सुना है, बोहेमिया गाने, तो जो बोहेमिया है, वो जेनरली जो नॉर्मल जो लोग गाते थे पहले, जेनरली आप उसको अब बस ऐसे रेलेट के लिए, क्योंकि मैं बोहेमिया गाना सुनता हूँ, अगर आप नहीं सुनते होंगे ता आप या फिर बोहेमिया के दिखेए, उनका जो लाइफस्टैल है, वो बिल्कुल अलग है, जो नॉर्मल लाइफस्टैल है, उस वैसा नहीं है, तो बस आप बोहेमिया से इसको रेलेट के जाए, बोहेमिया मतलब एक ऐसा इंसान जो नॉर्मल रूल्स फॉलो ना करता होगा, य अब इसको कैसे रेलेट करें, तो इसको बस ऐसे रेलेट किजिएगा, कि पेडे, मतलब वो इनसान जो पैदा हुआ, और उसको एक रूल सिखा दिया गया, कि भाई ऐसे से करना है, और वो अंत तक, अंत तक, मरते तक, वही रूल्स फॉलो करे, तो कहेगा पेडेंट, यान हमने देखा, साइनोस योर, साइनोस योर, कौन सा, अगर आप किसी प्रोग्राम में गया है, तो हाँ पे सब, सब बोरिंग चला, तो सब लोग सो रहे है, लेकिन कोई, कहीं पे ऐसा होगा, जहाँ पे सुने गया आदमी, शूर, वो क्या होगा, वो होगा, वो होगा, सेंट फिर हमने देखा, बीगोट, तो बीगोट यानि एक ऐसा इंसान जो इंटोलरेंट हो, तो सबसे बड़ा हडल कौन होगा, जो इंसान इंटोलरेंट होगा, तो अधर होल्डिंग डिफरेंट ओपिनियन्स, ठीक है, फिर हमने देखा वर्ड, दो वर्ड, सौरी, फिर हम देखें, यहाँ पर दो वर्ड, बोहेमियन और पेडेंट, तो बोहेमियन यानि बोहेमियन लाइफ, यानि रूडी मुक्त लाइफ, और पेडेंट यानि पैदा होते के साथ, आंत तक जो रूल फॉल करें, वही रूल, वह कहेंगे रूडी वादी, ठीक है, I hope आप बता सकते आपको वीडियो कैसा लगा, thank you for watching the वीडियो